हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। यह हमारा 42 चेस्ट का फोर टक्स ब्लाउज़ है, बिना बेल्ट वाला ब्लाउज़ है। अगर आपने हमारे इसकी कटिंग की वीडियो नहीं देखी है तो आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, इसकी हमने वीडियो पहले से ही डाली हुई है। और अगर आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दी हुई है तो आप लिंक पर जाकर भी इसे देख सकते हैं। आज मैं आपको इसके नेक की फिनिशिंग करना आपको बताने वाली हूँ, इसीलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। जल्द ही मैं आपके लिए इसकी stitching की वीडियो भी लाने वाली हूँ, इसीलिए अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि नई वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिल सके। बेल आइकन को प्रेस करें। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे ब्लाउज़ का जो है बिल्कुल परफेक्ट पफ बनकर तैयार हुआ है। अगर इस तरीके से आप इस ब्लाउज़ की कटिंग और stitching करेंगे तो आपके ब्लाउज़ की बिल्कुल बढ़िया परफेक्ट फिटिंग बैठेगी और आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम फिटिंग में नहीं आएगी, ना ही इसमें शोल्डर गिरने की आपको समस्या उत्पन्न होगी। इसीलिए एक बार इस तरीके से आप ब्लाउज़ की कटिंग और stitching करके ज़रूर देखिएगा। आज मैं आपको बैक नेक की कटिंग और stitching बताने वाली हूँ। वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक देखिएगा। ये हमने हमारे बैक नेक को अस्तर के साथ जॉइन करके तैयार किया हुआ है। ये हमने बैक नेक को कैनवास पर कट करके लिया हुआ है। इसे मैं आपको स्टिच करना बताऊंगी। इसके लिए हमने जो नेक की लेंथ है उसे 10 इंच पर रखा हुआ है। 10 इंच हमने नेक की लेंथ ली है और पौने तीन इंच हमने इसकी ब्रॉडनेस रखी है। इसे हमें बैक नेक पर स्टिच करना है। सबसे पहले हम सेंटर पार्ट पर इस तरह से छोटा सा कट लगा लेंगे और इसी तरह से हमें हमारे जो नेक को स्टिच कर के हमने अस्तर पर रखा है उस पर भी कट लगाकर सेंटर से सेंटर मिलाते हुए सबसे पहले हमें सेंटर से लाइन बना के इसे स्टिच करना है। सबसे पहले हमें इसे सेंटर से ही स्टिच करना है ताकि हमारा जो नेक है वो बिल्कुल बराबरी से आ सके। सेंटर से स्टिच करने के बाद हमें सुई को अंदर रखते हुए इसे पलटना है और एक साइड से पहले इसे स्टिच कर लेना है। सुई को हमें अंदर की तरफ रखकर इसे पलटना है और हाफ नेक को हमें स्टिच करना है। हमारे हाफ नेक को स्टिच करने के बाद हमें दूसरी साइड से भी हमारे नेक को स्टिच करना है। इस stitching को लगाते समय हमें हमारे पूरे नेक के शेप पर एक बार फिर से stitching कर देनी है। पलटते हुए हम पूरी नेक में सिलाई कर देंगे। पूरे नेक में हमारी सिलाई हो जाने के बाद हमें इसे हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए कट करना है और अंदर के पार्ट को निकाल लेना है। अंदर के पार्ट को कटिंग करने के बाद हमारे जो नेक के जहाँ पर भी राउंड शेप है वहाँ हमें छोटे-छोटे कट्स लगा लेने हैं ताकि हमारा जो नेक है फिनिशिंग के साथ बनकर तैयार हो। पूरे नेक में हमें छोटे-छोटे कट्स लगा लेना है। कट्स लगाने के बाद हमें इस पट्टी को इस तरह से पलटते हुए नाखून से एक प्रेस लगा लेना है और इसे अंदर की तरफ पलटना है।
नाखून से प्रेस लगा लेने से यह हमारा बहुत ही अच्छी तरह से अंदर की तरफ पलट जाएगा और फिनिशिंग के साथ हमारा नेक बनकर तैयार होगा। अंदर की तरफ पलटने के बाद हमें इस पर stitching करनी है। हम इसकी बिल्कुल किनारी पर पहले एक stitching करेंगे। पूरा नेक पर हमें किनारी पर लगाते हुए एक stitching कर लेनी है। ये हमने हमारे नेक के किनारी पर सिलाई लगाकर तैयार कर ली है। इसके बाद में हमें हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए एक और सिलाई इसके पास से लगानी है। नेक में हमें पूरे नेक में हाफ इंच का एग्जैक्ट मार्जिन लेते हुए ही सिलाई लगानी है ताकि हमारा नेक बिल्कुल फिनिशिंग से दिखाई दे। इस तरीके से हमने हमारे नेक को फिनिशिंग करके तैयार कर लिया है। इसके बाद में हमें हमारे बैक नेक के टक्स लगाकर तैयार करने हैं। शोल्डर को हम सेंटर से फोल्ड करते हुए टक्स को तैयार करेंगे। साढ़े चार इंच लंबे हमें टक्स लगाकर तैयार करने हैं। दोनों साइड में हम शोल्डर को इस तरह से हाफ पार्ट में फोल्ड करते हुए साढ़े चार इंच लंबाई के टक्स लगा लेंगे और हमारा ये बैक साइड बिल्कुल बनकर तैयार हो चुका है। हमारा ये परफेक्ट वी शेप बनकर तैयार हो चुका है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद।